दोस्तों TRS हिंदी का highlights channel TRS clips Hindi में आपका स्वागत है। सीखिए, एंजॉय कीजिए। सर, कल एक बहुत लेजेंडरी आईपीएस ऑफिसर आए थे शो पर, पीएम नायर के नाम से, और
हाँ, मेरे साथी हैं वो, मेरे भाई की तरह
<laughs>
हमारे साथ काफ़ी काम करते हैं वो मिलजुल कर।
जी जी, उनके Podcast में भी हमने Human Trafficking की बहुत बातें करी। पहले मतलब आपके ही शब्दों में समझा दीजिए Human Trafficking होती क्या है।
देखिए, जब हम इंसान को इंसान नहीं समझते, सामान समझने लगते हैं कि उसको ख़रीदा बेचा जा सकता है, उसको अपने इस्तेमाल में लगाया जा सकता है, तो लोग उसको अपने इस्तेमाल में लगा लेते हैं, चाहे गुलामी कराने के लिए, चाहे वेश्यावृत्ति कराने के लिए, चाहे और कुछ धंधे कराने के लिए। तो वो जो आज़ादी का चिन्ह है किसी की ह्यूमन डिग्निटी की कीमत पर, आज़ादी की कीमत पर, तो समझिए वही सिंपल शब्दों में Human Trafficking है। और मैं पहली बार इसको समझा 1981 में, जब एक आ, गुलाम बना हुआ आदमी, जिसके बच्चे गुलामी में पैदा होके बड़े हुए, वो मेरे दरवाजे पर आया इस आशा के साथ कि मैं उसकी कहानी अपनी मैगजीन में छापूँगा। अब ये भी अलग अलग लंबी कहानी है। आ, मेरी पढ़ाई लिखाई इंजीनियर की हुई, मैं पढ़ाता रहा इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में साल डेढ़ साल। फिर मैंने सोचा कि ये शायद मेरा सपना नहीं है, तो फिर मैंने शुरू कर दिया एक पत्रिका निकालना, एक मैगजीन दिल्ली से, जो कि that was totally dedicated for the cause of the most marginalized children, most neglected, oppressed, left out people, खासकर बच्चे। क्योंकि मैं सोचता हूँ कि चेतना जो है, कॉन्शियसनेस जो है, that is the beginning of social transformation. समाज को बदलना है तो चेतना से बदला जाएगा। तो पत्रिका निकाली, तो वो आदमी आया जब मेरे पास, तो केवल इस इरादे से या इस अपेक्षा से कि शायद मैं उसकी कहानी छाप दूँगा। उसका नाम था वासल खान। वो मेरे पैरों में आके गिर गया, बोला मेरी बेटी को बचा लीजिए बाबूजी, मेरी साबों को बचा लीजिए। जब मैंने उसको अंदर बुला के पूछा तो बहुत मुश्किल से उसने बताया रोते रोते कि सत्रह साल पहले उसकी न्यूली मैरिड वाइफ के साथ उसको और दूसरे कई लोगों को गांव से लोग ले गए बहला फुसला के, और पंजाब में सरहिंद एक जगह है, वहाँ के ईंट के भट्टों पर गुलाम बना लिया। जब बच्चे बड़े हो गए तो सबसे बड़ी बड़ी लड़की उसकी जो पंद्रह साल की थी, उसको ख़रीदने के लिए दिल्ली के ब्रॉथल्स के, वेश्यालयों के लोग आने लगे।
तो जब माँ बाप ने ये देखा कि ये लड़की को तो टटोल टटोल कर उसकी कीमत लगाई जा रही है, वो ट्रैफिकिंग को समझने के लिए मैं ये कहानी सुना रहा हूँ।
नहीं बताइए।
बाप को कुछ नहीं सूझा, रात को वो ईंटों से भरे हुए एक ट्रक में अंधेरे में घुस गया छुप कर। उसे पता नहीं था ट्रक कहाँ जा रहा है। वो ट्रक चंडीगढ़ पहुंचा। चंडीगढ़ में वो रोते रोते हर दरवाजे को खटखटा रहा था, सड़क पे लोगों को रोक के कह रहा मेरी बेटी को बचा लो, बिक जाएगी। उस दिन सौदा नहीं हो पाया जिस दिन वो ब्रोथल के लोग आए थे। तो इत्तेफाक देखिए, ईश्वर की कृपा देखिए, जब ईश्वर का नाम आपने लिया है तो, कि वो एक ऐसे आदमी से टकरा गया जो हमारी मैगजीन का ग्राहक था। उसने वो मैगजीन पकड़ा दी और कहा कि तुम इस आदमी के पास जाओ, ये तुम्हारी मदद करेगा, तुम्हारी कहानी छापेगा, शायद कोई मदद कर दे सरकार वरकार। तो जब मैं लिख रहा था RANVEER जी, तो मुझे लगा कि अगर ये साबो मेरी बहन होती, मैं भी 26 साल का था, अगर मेरी बहन होती तो मैं क्या करता? मैं सारी दुनिया को उठा लेता अपने हाथ में, लिखा पढ़ी के चक्कर में नहीं पड़ता मैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि मैं कोई हिंसा करता, कोई बदला लेता, मैं उसके खिलाफ था बचपन से ही। तो मैंने अपने दोस्तों को इकट्ठा किया और हम चले गए उसको छुड़ाने के लिए। हमारी पिटाई हुई, बासल खान पकड़ा गया और जब मैं लौटा तो खाली हाथ था, लेकिन दिल भरा हुआ था इस भरोसे के साथ कि कोई ना कोई समाधान जरूर निकलेगा। जब भी हम परेशानी में होते हैं, हमें मानना चाहिए कि उस परेशानी के भीतर से ही उसका जवाब मिल सकता है, अगर हम डर ना जाएं तो। अगर हम परेशानी से डर जाते हैं तो जवाब नहीं मिलता। तो दिल्ली आके मैंने अपने कुछ दोस्तों की मदद ली, एक वकील थे उनमें से, हम कोर्ट चले गए। हाई कोर्ट ने न केवल उस परिवार को बल्कि 34 बच्चों को, महिलाओं को, पुरुषों को, सबको आज़ाद कर दिया जो वहाँ फंसे हुए थे गुलामी में। तो ये जो पूरी घटना है ये Human Trafficking की, चाइल्ड स्लेवरी की, child labour की पहली घटना है भारत में नहीं पूरी दुनिया में, जब सामाजिक कोशिशों से, सोशल एफर्ट से या किसी सामान्य आदमी के एफर्ट से गुलाम लोगों को छुड़ाया गया हो, बच्चों को छुड़ाया गया हो। ऐसी कहीं डॉक्यूमेंटेड घटना नहीं है कंटेम्प्रेरी फॉर्म में। That was the beginning of the entire world wide movement against child slavery and trafficking 81 में।
<laughs> और बहुत कुछ हुआ आपकी ज़िंदगी में उसके बाद भी, related to human trafficking, related to making the world a better place.
<laughs> हाँ एकदम बहुत कुछ हुआ, क्योंकि हम नई नई चीज़ें सीखे उसी से, क्योंकि ना तो तब तक कोई किताब थी उसको लेकर, पुरानी ज़माने की किताब थी, मीडिया विलेज में मानते थे लोग कि मध्यकालीन दुनिया में ऐसा चलता था, गुलामी आदमी खरीदे फरोख्त, खरीद फरोख्त होती थी। लेकिन आज की दुनिया में तो कानून भी नहीं थे इस तरह के, कोई रिसर्च नहीं थी, कोई एनजीओ नहीं थी, कोई आदमी नहीं था जिससे सीखा जाए। तो हम लुटते पिटते रहे, हम आज़ाद करा के खुश होते रहे बच्चों को, और उससे सीखते रहे कि कानून बनवाना ज़रूरी है, पॉलिसीज़ ज़रूरी हैं, पुनर्वास रिहेबिलिटेशन ज़रूरी है, स्कीम्स ज़रूरी हैं, रिसर्च वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसे चलता रहा, बढ़ते गए।
जी।
तो उस वक्त लोग जानते नहीं थे कि ये बड़ा मुद्दा है। तो जब हमने ग्लोबल मार्च निकाला तो तीन हिस्सों से निकला वो, आ, दुनिया के तीन हिस्सों से, मनीला से, साओ पाउलो से और केप टाउन से। तो तीनों मार्च मर्ज हुए यूरोप में आके और geneva तक गए यूनाइटेड नेशंस में, जहाँ पर आईएलओ जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है उसकी जनरल असेंबली में। And the core idea behind it was, हम डिमांड कर रहे थे कि एक अंतर्राष्ट्रीय कानून बनना चाहिए इस पर, ताकि दुनिया के हर देश उस कानून को लागू कर सकें। जब अंतर्राष्ट्रीय कानून होता है तो फिर वो सबको करना पड़ता है लागू, अपने अपने कानूनों में बदलाव करना पड़ता है। तो हमारी यात्रा 103 देशों में से गुजरी, पाकिस्तान से भारत, भारत से पाकिस्तान, पाकिस्तान से, कल्पना करिए आप कि फिर वहाँ पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान और फिर ईरान, ऐसे ऐसे गए। या उधर से हम चले तो इरिट्रिया से इथियोपिया, इस तरह के मुश्किल कंट्रीज़ में, जहाँ लैंड माइनिंग बिछे हुए थे, जहाँ पर इतनी दुश्मनी थी कि वीज़ा मिलना मुश्किल होते थे। लेकिन सबसे बड़ी ताकत थी उसमें बच्चे खुद, किशोर, नौजवान लोग, जो कि खुद सर्वाइवर थे, जो भुक्तभोगी थे गुलामी के। वो बच्चे आगे बढ़ के कह रहे थे भाई कि हमें हमारे हाथों में औजार मत दो, हथियार मत दो, हमारे हाथों में किताबें दो, हमारे हाथों में पेंसिलें दो, खिलौने दो, हमें पढ़ाई दो। जब वो मांग कर रहे थे तो उससे ज़्यादा ताकतवर और कोई आवाज़ नहीं हो सकती थी, क्योंकि वो सच्चाई की आवाज़ थी। सच्चाई की आवाज़ ईश्वर की आवाज़ होती है। और करीब डेढ़ करोड़ लोगों ने, ज़्यादातर नौजवानों ने और बच्चों ने उसमें भागीदारी की। 103 देशों में अस्सी हज़ार किलोमीटर हम चले, that is double than the periphery of the earth in six month. All these three marches went on for three six month. और geneva में पहुंचकर जब uh, हम पहुंचे तो तब तक सेवेंटी वन, इकहत्तर presidents, prime ministers, kings, queens हमारी यात्रा में शामिल हो चुके थे या मदद कर भाग सपोर्ट कर चुके थे। एक कानून बन गया देखते देखते एक साल भर के अंदर। तब दुनिया में बच्चे जो बाल मजदूरी, गुलामी वगैरह करते थे, उनकी तादाद करीब 25 करोड़ थी। वो 2016 तक घटते घटते 15 करोड़ के लगभग रह गई।
जी।
तो हुआ ये चेतना से हुआ, आंदोलन से हुआ, काम से हुआ। तो ऐसी कोई दुनिया में ताकत नहीं है जो आज़ादी को रोक सके, इंसान की आज़ादी को रोक सके।
ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं TRS clips hindi पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है दोस्त।